Actress Payal Ghosh पर हुआ रॉड से हमला, प्लान था acid attack करने का, तो उनको सपोर्ट करने पहुंचे रामदास अठावले। जी हां, आपको बता दें पायल घोष ने दावा किया है कि उनके ऊपर acid attack करने का प्लान किया था, जो कि हमला हुआ है रॉड से। तो आपको बताते हैं, उन्होंने एक वीडियो डाली थी जिसमें उन्होंने अपनी दर्द भरी कहानी बताई है, जिसमें उन्होंने सच बताया, जिसमें उन्होंने एक एक चीज़ बताई है कि आखिरकार उनके साथ क्या हुआ था, जो कि उन्होंने एक वीडियो के ज़रिए बताया है, जिसमें उनका कहना है, हाय, मैं पायल घोष हूँ। कल कुछ दवा खरीदने के लिए निकली थी। जैसे ही मैं अपने ड्राइवर सीट पर बैठने की कोशिश कर रही थी, कुछ लोग आए और मुझ पर हमले की कोशिश करने लगे। उनके हाथ में एक बॉटल थी, मुझे नहीं पता था कि क्या था। मुझे एसिड होने का शक था। उन्होंने मुझे रॉड से भी मारने की कोशिश की। मैंने बचने की कोशिश की और चिल्लाई तो रॉड मेरे बाएं हाथ पर गिर गई, जिससे मैं घायल हो गई। वहीं आगे पायल कहती है, इस तरह की चीज़ें मेरी ज़िंदगी में पहले कभी नहीं हुई। मुंबई में ये पहली बार मेरे साथ हुआ है। मुझे वाकई नहीं पता था कि ये क्या था। जिसके बाद पायल की ये तकलीफ देखकर, तकलीफ सुनकर रामदास अठावले उनके घर गए, उनको सपोर्ट किया। जिसके बाद पायल ने अपने सोशल मीडिया पर, इंस्टाग्राम पर पोस्ट डालते हुए, उनके साथ पिक्चर डालते हुए कैप्शन में उनको थैंकफुल लिखते हुए लिखती हैं, thank you so much honourable central minister Ramdas Athawale sir for coming to my home and checking up on me. Thank you for all the love and affection. I am doing much better and your care means so much to me. Hashtag Payal Ghosh, hashtag Ramdas Athawale. वहीं आपको बता दें, सितंबर 2020 में पायल घोष ने अनुराग कश्यप के खिलाफ यौन उत्पीड़न का आरोप लगाते हुए एफआईआर दर्ज कराई थी। इस मामले में मुंबई पुलिस ने अनुराग कश्यप को कई घंटे तक पूछताछ भी की थी। वहीं अनुराग की ओर से बयान जारी कर सभी आरोपों पर गलत बताया गया था। तो इस तरह से पायल घोष पर जो है रॉड का हमला किया गया, जो कि प्लान था acid attack का। तो पायल ने ये जानकारी एक वीडियो के जरिए बताई थी। तो आप क्या कहना चाहेंगे हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट के लिए।